मैं हूं अल्फी और आप देख रहे हैं Tatkal News Live. हाल ही में रवींद्र जडेजा के पिता ने आरोप लगाया है कि वो अपने बेटे के साथ नहीं रहते हैं। एक इंटरव्यू में जडेजा के पिता ने दावा किया है कि बेटे और उनकी पत्नी रिवाबा के साथ उनके रिश्ते लंबे समय से तनावपूर्ण रहे हैं और वो अपने बेटे के साथ नहीं रहते हैं, जिस पर अब ऑलराउंडर की वाइफ ने रिवाबा ने रिएक्ट किया है। दरअसल एक इंटरव्यू में रिवाबा से इस बारे में सवाल पूछा गया, जिसे सुनकर जडेजा की वाइफ काफ़ी गुस्से में आ गई। रिवाबा ने सवालों को लेकर कोई जवाब तो नहीं दिया, लेकिन काफ़ी गुस्से में आ गई थी। रिवाबा से जैसे ही ये सवाल किया गया तो उन्होंने कहा, आज हम यहाँ क्यों आए हैं? यदि आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो आप मुझसे सवाल पूछ सकते हैं, वरना कोई बात नहीं है। वहीं उस इंटरव्यू में जडेजा के पिता ने काफ़ी सारी बातें की और कहा कि क्या आप चाहते हैं कि मैं आपको सच्चाई बताऊं? मेरा रविंद्र और उसकी पत्नी रिवाबा से बिल्कुल भी कोई संबंध नहीं है। हम उन्हें नहीं बुलाते और वो हमें भी नहीं बुलाते। समस्याएं उनकी शादी के दो या तीन महीने बाद शुरू हो गई थी। मैं फिलहाल जामनगर में अकेले रहता हूं, जबकि रविंद्र अपने अलग बंगले में रहता है। वो उसी शहर में रहता है, लेकिन मैं उससे नहीं मिल पाता। मुझे नहीं पता कि उसकी पत्नी ने उस पर क्या जादू कर दिया है। इसके अलावा उन्होंने आगे कहा था कि वो मेरा बेटा है और इससे मेरा दिल दुखता है। काश मैंने उससे उसकी शादी नहीं की होती। अच्छा होता अगर वो क्रिकेटर नहीं बनता। उस स्थिति में हमें ये सब नहीं सहना पड़ता।